Hello students, welcome to my YouTube channel. अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा होगा ggu का एनरोलमेंट फॉर्म आ चुका है और 30 तारीख लास्ट डेट है। अब इस फॉर्म को कैसे भरना है स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर लास्ट तक देखते रहें। ये फॉर्म है आपका। इस फॉर्म में जो जहाँ जहाँ ब्लैंक है उसमें कुछ कुछ जगह में आपको भरना है और कुछ जगहों में आपके ggu के डिपार्टमेंट के फैकल्टी भरेंगे, या ggu में जो एग्ज़ाम आपको एग्ज़ाम कंडक्ट कराते हैं जिनको इनरोलमेंट नंबर प्रोवाइड कराना है वो फॉर्म भरेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये इनरोलमेंट नंबर ये जगह छोड़ देंगे, अब ये वाला जगह भी छोड़ देंगे। यहाँ आता है फुल नेम। देखिए पहले ये सारा डिटेल्स आपको भरना है, स्टूडेंट्स को फील करना है। उसके बाद ये नीचे का ये दो जगह आपको फील करना है, सिग्नेचर आपको करना है, यहाँ पे अपना नाम और फादर्स का नेम खुद लिखना है। इनरोलमेंट नंबर ये लास्ट वाला ब्लैंक छोड़ देंगे और ये रजिस्ट्रार, ये जो सर हैं ggu के रजिस्ट्रार सर, वो साइन करेंगे, ये छोड़ देंगे। अब आपको जो जो भरना है उसके बारे में बात करते हैं। First full name in Devanagari. Devanagari means Hindi. Hindi में आपको लिखना है नाम। हिंदी मतलब ये देखिए, फॉर एग्जाम्पल अगर आप गर्ल हैं तो आप लिखेंगे एग्जाम्पल नेम रीता सोनी, या बॉय हैं राहुल मेश्राम। ओके, अब दूसरा लिखा है second name in Roman capital. Roman capital का मतलब होता है इंग्लिश का कैपिटल लेटर्स। अब ये क्या, फॉर एग्जाम्पल रीता सोनी, राहुल मेश्राम, ऐसा, ठीक है। फिर फादर्स नेम, फादर्स नेम वही लिखना है जो आपने क्लास टेंथ के मार्कशीट में लिखी है। क्लास टेन के मार्कशीट में एज इट इज जो लिखा है उसको लिखना है, बट कैपिटल लेटर में। कैपिटल यानी कि फिर से यही, फॉर एग्जाम्पल मनोज सोनी, सुनील मेश्राम। अब date of birth, higher secondary certificate. अब हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट टेन या ट्वेल्थ किसी भी सर्टिफिकेट में आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो लिखना है। Higher secondary means class twelve होता है, बट क्लास ट्वेल्व में तो आज तक कभी डेट ऑफ बर्थ मैंने नहीं देखा है। क्लास टेन के सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ दिया है वो लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल इस तरीके से लिख सकते हैं फाइव टू टू थाउजेंड टू, या फिर आप इसे five two two thousand two ऐसा भी लिख सकते हैं। बस इसी फॉर्मेट में रखिएगा, फॉर्मेट को चेंज नहीं करना है। यानी कि पहले आपका डेट, फिर आपका मंथ, फिर आपका ईयर, यही रहेगा।
फिर name of proposed exam, proposed exam का मतलब आपने किस चीज़, किस कोर्स के लिए ggu में फॉर्म फिल किया है। फॉर एग्जांपल बीए इंग्लिश के लिए, बीएससी मैथमेटिक्स के लिए ये लिखेंगे। अब, अब यहाँ पे देखेंगे क्लास, क्लास की जगह क्या लिखेंगे, ट्वेल्थ। सेशन, सेशन में क्या लिखेंगे, 2020। रोल नंबर, रोल नंबर कहाँ दिया है, आपके ट्वेल्थ के मार्कशीट पे दिया है। ट्वेल्थ के मार्कशीट पे इनरोलमेंट नंबर भी दिया है। बोर्ड या यूनिवर्सिटी में क्या लिखेंगे, सीजी बोर्ड, कैपिटल लेटर में लिखेंगे सीजी बोर्ड, क्योंकि आपने सीजी बोर्ड से पढ़ाई की है। आपने अगर सीजी बोर्ड से पढ़ाई की तो सीजी बोर्ड लिखेंगे, कैपिटल में लिखेंगे सीजी बोर्ड। और अगर आपने सीजी से नहीं की है, सीबीएसई लिखेंगे, सीबीएसई बोर्ड कैपिटल में। ओके, नाउ अब, अब यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंशियल एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों में क्या फ़र्क है देखिए। परमानेंट रेसिडेंशियल एड्रेस मतलब आप कहाँ परमानेंट रहते हो। फॉर एग्जाम्पल आप, आपका घर जो है कहाँ है, कोरबा में, लेकिन आप अभी रहते दुर्ग में हैं, तो प्रेजेंट एड्रेस आपका क्या हो जाएगा, दुर्ग का होगा, लेकिन परमानेंट रेसिडेंशियल एड्रेस कोरबा का होगा। ठीक है, एक पॉइंट। दूसरी पॉइंट, कुछ स्टूडेंट्स का ऐसा हो सकता है कि वो दुर्ग में एग्जाम्पल के तौर पे दुर्ग में ही रहते हैं और प्रेजेंट एड्रेस अभी भी वो दुर्ग में ही रहते हैं और उनका रेसिडेंस यानी कि निवासी कहाँ के हैं, दुर्ग के ही हैं, वही है, तो सेम लिखेंगे। तो कैसे लिखना है देखिए, अगर आपने परमानेंट रेसिडेंशियल एड्रेस आपका कोरबा है तो आपको पूरा लिखना है। फॉर एग्जाम्पल आपका हाउस नंबर हो सकता है बी नाइन्टी वन, फिर हो सकता है street number 2, civil lines Korba, फिर पिन कोड लिखेंगे सिविल लाइन के पास का पोस्ट ऑफिस का पिन कोड कोरबा सीजी। ये हो गया। Permanent address, permanent address for example आप दुर्ग के रहने वाले हैं तो आप क्या लिखेंगे, फॉर एग्जाम्पल डी 21 लैंडमार्क या लैंड नंबर या स्ट्रीट नंबर 2, स्ट्रीट नंबर नहीं है छोड़ देंगे, गया नगर दुर्ग। अब गया नगर के पास का जो पिन कोड है वो लिखेंगे। ओके, अब देखिए एक और एड्रेस का बता रही हूँ यहाँ पर। देखिए अगर परमानेंट रेसिडेंशियल एड्रेस एग्जाम्पल के तौर पे सी सेवनटीन संजय नगर दुर्ग है, पिन कोड जो भी हो, एग्जाम्पल है ये, अब इसे हाईलाइट ना करें, ये पिन कोड एग्जाम्पल के तौर पे लिखा गया।
परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है, परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो same as permanent residential address लिख देंगे। इसको भी कैपिटल में ही लिखना है, कैपिटल लेटर, ठीक है। कैपिटल लेटर यानी समझते हैं ना, इंग्लिश में जो हम कैपिटल लेटर यूज करते ए बी सी डी, ये कैपिटल लेटर है, इससे कैपिटल लेटर में लिखेंगे, ठीक है। समझ में आया होगा एड्रेस का। अब यहाँ पे अपना सिग्नेचर करेंगे, जो भी आप साइन करते हैं वैसी। अब यहाँ पे एम आर बॉयज़ हैं तो एम एस, अगर आप गर्ल हैं तो एम एस, उसके बाद जो आपका नाम है कैपिटल में, for example Rita Soni, Rahul Meshram. Father's name क्या लिखेंगे फादर्स नेम में, जो आपने यहाँ लिखा है, यहाँ पे फादर्स नेम में जो लिखा है एज इट इज लिखेंगे कैपिटल लेटर में, मनोज सोनी, सुनील मेश्राम, ठीक है। ये ये यहीं तक आपको भरना है, इतना ही भरना है, बाकी सब कुछ ggu के जिस भी डिपार्टमेंट को ये दिया गया है वो करेंगे। For example exam form fill करने वाले जो डिपार्टमेंट है उन्हें दिया गया, बाकी सारी जगह छोड़ देंगे। एनरोलमेंट नंबर वही आपको प्रोवाइड करेंगे, रजिस्ट्रार का साइन रजिस्ट्रार सर करेंगे या मैम करेगी। इतना जो फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। कैपिटल लेटर में बस लिखना ये ध्यान रखेंगे, लेकिन सिग्नेचर कभी कैपिटल लेटर में नहीं होती, ये ध्यान रखेंगे। सिग्नेचर हमेशा स्मॉल लेटर में होती है, भले आप फर्स्ट लेटर को कैपिटल कर सकते हैं। सिग्नेचर को ध्यान से करिएगा, कैपिटल लेटर सिग्नेचर में यूज नहीं करना है। बस इस फॉर्म को लेकिन आपको प्रिंट आउट निकाल के भरना है, उसके बाद आपको फॉर्म को, मतलब ऐसा नहीं कि आप इस फॉर्म में ये भी भरने लग गए उसके बाद आप इसका फ़ोटो खींच के डाल रहे हैं, ऐसा नहीं है। इस फॉर्म को जाइए इंटरनेट कैफ़े में, प्रिंट आउट निकालिए, उसके बाद आपको अपने हाथों से भरना है, पेन यूज़ करना है, पेंसिल यूज़ नहीं करना है, ब्लैक और ब्लू पेन किसी से भी यूज़ कर सकते हैं, बस ध्यान रखिए कैपिटल लेटर यूज़ करना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स आप सब जानते हैं, मैंने पहले ही वीडियो में बता रखा है, उस वीडियो को ज़रूर देखें, वो डॉक्यूमेंट्स लगाएं। बस ध्यान रखिए जो भी आपने क्लास टेन और ट्वेल्थ में जैसा नाम लिखा है सेम एज इट इज़ ही लिखेंगे, नाम चेंज नहीं करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ जितना कुछ बताया इस वीडियो में समझ में आएगा और helpful होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.